Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं Heart of Darkness Heart of Darkness एक novella है जिसे लिखा है Polish-English novelist Joseph Conrad ने Joseph Conrad ने इस novella को first time published किया in 1899 in Blackwood's Edinburgh magazine Second time published किया in 1902 in Youth and Two Other Stories ये novella actual में semi-atobiographical novella है मतलब ये कि इस novella के अंदर जो main character या narrator जिसे हम कहेंगे मार लो वो Conrad को represent कर रहा है ये novella actual में अफरीका के अंदर European colonial rule के बारे में है मतलब ये कि ये Western colonialism की dark side को represent करता है इस novella की summary देखते है हम और उसके बाद इसको हम analyze करेंगे Heart of Darkness मार लो जो कि कहानी का narrator है वो तेम्स रीवर में एक कश्टी पर सवार अपने दोस्तों को अपनी माजी की एक दिलचस्प कहानी सुनाता है ये कहानी तब की है जब उसे काम की बहुत ज़्यादा तलाश थी और वो अपनी आंटी के जरीए एक Belgian colonial firm नामी कमपनी में काम हासिल करने में कामयाब हो जाता है ये कमपनी अफरीका में आईवरी जिसे हम हाथी दान कहते हैं उसकी तिजारत करती है मार लो को कश्टी में कैप्टन का काम मिलता है वो कमपनी के जरीए कश्टी से कुछ European और अफरीकन्स जीने Conrad Cannibals का नाम देता है उनके साथ अफरीका के इलाके कौंगो के लिए रवाना हो जाता है वो एंगलिश कमपनी के कौंगो में काइम करदा स्टेशन्स पर मकामी लोगों के साथ जल्म और जियात्ती देखकर बहुत हैरान होता है मार लो कमपनी के आउडर स्टेशन पर पहुँचता है जहां कमपनी के एजेंट मकामी लोगों से जबरदस्ती काम करवाते नजर आते हैं एक घने जंगल के दरमयान मुझूद स्टेशन में मकामी लोगों को इस तरह से इस्तमाल होते देख कर मारलो हैरान हो जाता है आउटर स्टेशन के बाद कष्टी में सवार होका मारलो सेंटर स्टेशन पहुँचता है जहां वो जनरल मेनेजर से मिलता है जेनरल मिनेजर एक बहुत ही बड़ इखलाग इनसान है सेंट्रल स्टेशन पहुँचकर मार्लो को पता चलता है कि उसकी कश्टी को तबाह कर दिया गया है वो कई मा कश्टी ठीक होने के इंतजार में सेंट्रल स्टेशन पर गुजार देता है वहां पर रहते हुए मारलो को एक मिस्टीरियस आदमी के बारे में पता चलता है जिसका नाम है कर्ट्स कर्ट्स एक कोलोनियल एजेंट है और आईवरी का बहुत बड़ा ताजर भी मारलो को पता चलता है कि कर्ट्स बहुत ज़्यादा बिमार है वो उससे मिलने के लिए बहुत बेताब हो जाता है कश्टी के सही हो जाने के बाद मारलो, जेनरल मेनेजर, कुछ एजेंट्स और कुछ कैनिबल्स के साथ कर्ड्स के इनर स्टेशन की तरफ शफर शुरू कर देता है घने जंगल की खामोशी से मारलो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है रस्ते में वो लोग एक जोंपड़ी के पास से भी गुजरते हैं जिसमें लकड़ियां रखी होती है और उस पर लिखा होता है एहत्याद से इसके करीब जाएं मारलो और बाकी लोग कष्टी में लकड़ियां जमा कर लेते हैं और अपने सफर को दुबारा शुरू कर लेते हैं सफर शुरू करने के बाद कष्टी के इर्दगिर्द बहुत ज़्यादा धूंद इकठा हो जाती है धुन्द देखकर मारलो बहुत परेशान हो जाता है लेकिन धुन्द थोड़ी ही धेर में खत्म हो जाती है धुन्द खत्म होने के बाद मकामी लोग मारलो और बाकी लोगों पर हमला कर देते है मारलो मकामी लोगों को ड्रा कर भगाने में काम्याब हो जाता है लेकिन हमले के दुरान अफरीकन सर्बरा मारा जाता है मारलो और बाकी लोग सफर को दुबारा शुरू करते है और कुछ देर के सफर के बाद मारलो और उसके साथी इनर स्टेशन पर पहुंचाते है जहां पर वो एक पागल रिशियन ताजर से मिलते है वो उन्हें कर्ट्स के बारे में बताता है और ये भी बताता है कि जोंपड़ी में लकड़ियां उसने रखी थी वो आदमी मारलो को बताता है कि कर्ट्स कोई आम आदमी नहीं है बलके मकामी लोगों के लिए एक खुदा की तरह है मारलो कर्ट्स के ظلم का अंदाजा उसके स्टेशन के इर्द गिर्द लगी बार पर लटकी हुई खोपड़ियों से लगाता है लेकिन लोग उसे खुदा की तरह मांते हैं कुछ लोग कर्ट्स को स्टेचर पर स्टेशन से बाहर लेकर आते हैं और बहुत से मकामी लोग उसके इर्द गिर्द इकटा हो जाते हैं जिने कर्ट्स इशारे से दूर बगा देता है जेनरल मनेजर कर्ट्स को कष्टी पर ले आता है जहां पर मारलो उसके साथ बात करता है रेशियन ताजर मार्लो को बताता है कि उनकी कष्टी पर हमला भी कर्ट्स नहीं करवाया था कर्ट्स कष्टी से भागने की कोशिश करता है लेकि मार्लो उसे रोक लेता है मार्लो कर्ट्स को लेकर इंगलेंड के लिए रवाना हो जाता है क्रड्स बहुत ज़ादा बिमार है लेकिन क्रड्स बिमारी की वज़ा से रस्ते में ही मर जाता है वो मरने से पहले मारलो को अपने काख़ाद देता है और आखरी अलफाज बोलता है दा होरर दा होरर और इसके बाद क्रड्स मर जाता है मारलो बहुत परेशान हो जाता है लेकिन वो इंगलेंड उन काख़जात के साथ वापिस पहुंच जाता है और कर्ड्स की अमानत उसकी फ्यांसी को दे देता है और यहां पर यह कहानी खतम हो जाती है समरी को हमने देख लिया अब इसका थोड़ा एनालसिस कर लेते हैं हम Heart of Darkness एक्चल में एक फ्रेम स्टोरी है हम इसमें देखते हैं स्टोरी वीदीना स्टोरी एक स्टोरी जो हम पढ़ रहे हैं और दूसरी स्टोरी जो मारलो अपने साथी दोस्तों को सुना रहा है तो ये एक फ्रेम स्टोरी है जिसके अंदर डिफरेंट थीम्स है फर्स्ट थीम स्टोरी के अंदर इस नोवेला के अंदर है रेसिसम हम देखते हैं के मारलो अफरीका के इलाके कौंगो में जाता है और वहाँ पर जो इंगलिश एजेंट्स हैं उनका अफरीकन लोगों के साथ जो बरताओ है उसे देखकर वो बहुत हैरान होता है और उसे उन लोगों पर तरस भी आता है वो ये कहता है कि ये लोग भी इनसान है इनके साथ अच्छा बरताओ करना चाहिए मतलब ये कि वो उस रेस को अपने से कमतर तो समझता है लेकिन कहता है कि इनके साथ अच्छा बरताओ होना चाहिए उसके इलावा वो उनको सेवजिज, कैनिबल्स ये नाम देता है तो ये है कि रेसिजम देखते हैं हम इस नोवेला के अंदर रेसिजम के बाद हमारा सेकंड थीम है ग्रीड एंड इम्पिरियलिसम हम इस नोवेला के अंदर देखते हैं कि कर्स जो के एक कॉलोनियल एजेंट है वो कॉंगो के अंदर जाता है और वहाँ पर जाकर आईवरी की ट्रेडिंग स्टार्ट करता है और वो हर हद से गुजर जाता है लोग उसे अपना खुदा मानते हैं और वो अपनी पावर का इस्तमाल करते हुए लोगों के उपर जल्म करता है इसका अंदाजा हमें होता है उसकी जो जो जोपड़ी है उसके इर्दगिर लगी बाड़ पर लोगों की खोपड़ियां देखकर यह वो किस तरह से अपनी पावर का इस्तमाल करता है और वो आईवरी की ट्रेडिंग में हर हद से गुजर जाता है और इंपिरियलिस्ट पावर का इस्तमाल करते हुए वो आईवरी की ट्रेडिंग करता है अफरीका के अंदर तो यह देखते हैं हम की ग्रीड है इसके अंदर और इंपिरियलिसम है कि जो English colonial agent है वो अफरीका में जाकर कैसे अपनी पावर को इस्तमाल करते हैं और उनकी जमीन का गलत इस्तमाल करते हैं थर्ड थीम इसके अंदर है hypocrisy and indifference हम इस नौवेला के अंदर देखते हैं कि जितने भी colonial agents हैं जो English colonial agents हैं यूरपियन्स हैं वो अफरीकन्स को अपने से अलग समझते हैं और वो ये समझते हैं कि ये उनका moral Christian right है कि वो अपने से different डोगों पर rule करें उन पर अपनी power इस्तमाल करें उनकी जमीन को इस्तमाल करें उनकी resources को इस्तमाल करें Greed and Imperialism, Hypocrisy and Indifference थीम्स के बाद हमारे पास है इस नोवेला के सिंबल्स इस नोवेला के अंदर टू मेंन सिंबल्स हैं जिसमें नमबर वन पर है डार्कनेस इस नोवेला का नाम है Heart of Darkness नोवेला के स्टार्ट में मारलो ये कहता है कि यॉरप भी एक दफ़ा एक डार्क जमीन ही थी जब रॉमन्स यहां पर आये थे उससे पहले ये एक डार्क जमीन थी ये बंजर जमीन थी यहां पर 20 अंधेरा ही था जो बाद में उजाला में चेंच हो गया उसके इलावा जब मारलो अफरीका में पहुँचता है कौंगो में पहुँचता है तो वो डार्क नेस देखता है घणे जंगल की डार्क नेस तो उससे बहुत परेशान हो जाता है लेकिन ये नोवेला मेंली रिप्रीजन्ट करता है Darkness of Colonial Agents जो उनके दिल के अंदर की डाकनेस के वो किस तरह से अफरीकन्स को इस्तमाल करते हैं जैसा के कर्ट्स का जो काला दिल है वो किस तरह से लोगों को इस्तमाल करता है उन पे जल्म करता है और उनके लिए एक खुदा बनके रह जाता है उसके इलावा घने जंगल की जो डाकनेस है उसके अंदर लोगों को किस तरह से इस्तमाल किया जाता है तो ये मेंली है कि ये इस नौवेला के अंदर डाकनेस को हम देखते हैं लोगों के दिलों की Darkness और उसके इलावा उस घने जंगल की Darkness यहां पर लोगों को इस्टमाल किया जाता है और बाहिर की दुनिया को उसका अंदाजा नहीं होता उसके बाद Second Symbol है Ivory आईवरी को रिप्रेजन्ट किया जाता है उसके सुफध रंग की वज़ा से और वो दो चीजों को रिप्रेजन्ट करते है एक तो वाइट यॉरोपियन पीपल उनके सुफध रंग को रिप्रेजन्ट करती है और उसके इलावा आईवरी खुद भी एक सिंबल बनके रह जाती है मारलो जब कॉंगो में पहुचता है तो वो देखता है हर इनसान आईवरी के बारे में बात कर रहा है ऐसा लगता है कि जैसे कोलोनियल एजेंट्स का जो रिलीजन है वो आईवरी है वो दिन रात उसके बारे में बात करते हैं उसकी पूजा में लगे रहते हैं तो ये में सिंबल है आईवरी का उसके इलावा ये कोलोनियल एजेंट्स के वाइट कलर को रिप्रिजन्ट करती है ये किस तरह से ये उनके साथ रिलेट करती है आईवरी उनके लिए बनी है वो आईवरी के कलर का है तो ये दो मेन सिंबल्स हैं इस नोवैला के अंदर डार्कनेस, डार्कनेस ओफ कॉंगो और आईवरी जिसकी ट्रेडिंग के लिए यॉरोपियन्स अफरीका चाते हैं और वहाँ पर उन पर अपनी पावर का इस्तमाल करते हैं तो ये है मेन नोवैला हार्ट ओफ डार्कनेस जिसे जौसफ कॉंडरेड ने लिखा तो यहाँ पर खतम होता है हमारा आज का ये लेक्चर उमीद है आपको समझ आई होगी आज के लिए इतना ही मैं मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिस